स्वतंत्रता का जो शाब्दिक अर्थ है, ये जो है अंग्रेजी भाषा के लिबर्टी शब्द से लिया गया है और ये जो लिबर्टी है लैटिन भाषा के लीबर से बना है। इसका ये जो लीबर शब्द है, इसका जो अर्थ होता है वो है, तो यहाँ पर अगर हम शाब्दिक अर्थ की ओर जाएं तो शाब्दिक अर्थ में ये है कि व्यक्ति के ऊपर किसी भी प्रकार का कोई प्रतिबंध नहीं है और ये जो स्वतंत्रता है इसमें किसी प्रकार का बंधन नहीं है। फिर हम देखें, अगर हम शाब्दिक अर्थ की ओर जाएं कि किसी प्रकार का कोई प्रतिबंध ना हो तो वो तो स्वच्छंद जीवन हो गया ना। अगर स्वच्छंद जीवन है तो मतलब एक अराजकता है, एक अव्यवस्था हो सकती है। तो अगर हम स्वतंत्रता का वास्तविक अर्थ देखें तो स्वतंत्रता ये है कि जैसे हम बदसूरती का जो अभाव है उसको हम खूबसूरती नहीं बोल सकते, उसी प्रकार से प्रतिबंधों के अभाव को हम स्वतंत्रता नहीं कह सकते। यहाँ पर देखिएगा, प्रतिबंध का होना स्वतंत्रता में जरूरी है, पर किस प्रकार का प्रतिबंध? जो अनुचित हस्तक्षेप होता है उसका अभाव ही क्या है? स्वतंत्रता है। मतलब स्वतंत्रता आपको होगी, आप स्वतंत्रता का इस्तेमाल करेंगे, पर आपकी स्वतंत्रता से दूसरे व्यक्ति को कष्ट नहीं पहुंचना चाहिए, दूसरे व्यक्ति को नुकसान नहीं पहुंचना चाहिए, दूसरे व्यक्ति की स्वतंत्रता का हनन नहीं होना चाहिए। और स्वतंत्रता हम उसी को कहेंगे क्योंकि राज्य में सभी व्यक्ति को वो स्वतंत्रता समान रूप से मिलनी चाहिए। किसी को स्वतंत्रता है, किसी को नहीं है, ऐसा बिल्कुल नहीं। समान रूप से सभी स्वतंत्रता का उपयोग कर सकें, सभी उसको स्वीकार कर सकें। और प्रतिबंध, कैसा प्रतिबंध? उचित प्रतिबंध, अनुचित प्रतिबंध नहीं। तो उचित प्रतिबंधों के साथ जो स्वतंत्रता मिलती है उसी को हम स्वतंत्रता कहते हैं। अब हम स्वतंत्रता के अर्थ और परिभाषा को पढ़ेंगे। स्वतंत्रता ये जो शब्द है, हर व्यक्ति अपनी परिस्थितियों, अपनी आवश्यकताओं के अनुसार इस शब्द का इस्तेमाल करता है। जैसे कोई इसको कहता है कि अपनी मनमानी करना ही स्वतंत्रता है, तो कोई ऐसा भी कहता है कि समाज जो है, राज्य जो है, जो अनुचित प्रतिबंध लगाता है उसको हटाने के लिए जो बात करते हैं तो उसके वो स्वतंत्रता कहते हैं। या कोई ये भी मानता है विचारक या व्यक्ति कि जो समाज की जो पुरानी परंपरा है, रीति रिवाज है, कई सारे बंधन जो हैं, उससे मुक्ति को भी वो स्वतंत्रता कहता है। अगर कोई संन्यासी हो, जब वो मोह माया से अगर वो छूट जाए तो वो उसे कहता है कि मैं स्वतंत्र हो गया। अगर कोई मजदूर है, उसके ऊपर शोषण बहुत हो रहा है, अत्याचार बहुत हो रहा है, तो वो उसे कहता है कि अगर वो शोषण से मुक्त हो जाता है तो उसको वो स्वतंत्रता कहता है। जैसे कि पूंजीपति हैं, व्यापारी हैं, उनका काम होता है लाभ कमाना, धन इकट्ठा करना। तो जब वो लाभ बहुत कमाते हैं तो वो कहते हैं कि हमें स्वतंत्रता चाहिए ताकि हम ज़्यादा से ज़्यादा लाभ कमा सकें। तो स्वतंत्रता शब्द जो है, इसका जो इस्तेमाल है, हर व्यक्ति अपने समय और परिस्थितियों के अनुसार अपने अपने लिए इस शब्द का प्रयोग वो करते हैं। तो यहाँ पर हम देखेंगे कि राजनीति शास्त्र में स्वतंत्रता जो है, हर प्रकार का जो कार्य करने का ऐसा अधिकार है जिससे किसी दूसरों को हानि ना पहुँच सके। स्वतंत्रता जो शब्द है, इसका शाब्दिक अर्थ अगर हम देखें तो इसके लिए जो शाब्दिक अर्थ है वो है अंग्रेजी भाषा का जो शब्द है लिबर्टी से लिया गया है, और इस लिबर्टी शब्द का जो शाब्दिक अर्थ है वो है मुक्त या स्वतंत्र या बंधनों का अभाव। बंधनों का अभाव तो ऐसा नहीं है कि किसी भी प्रकार का कोई बंधन ना हो। अगर हम इस शाब्दिक अर्थ को देखें तो शाब्दिक अर्थ के अनुसार तो व्यक्ति के ऊपर किसी भी प्रकार का कोई प्रतिबंध नहीं लगना चाहिए। तो क्या ये स्वतंत्रता है? इसी को हम नकारात्मक स्वतंत्रता भी कहते हैं। अब इसको देखिए कि नका, ये जो स्वतंत्रता का जो शाब्दिक अर्थ है उसमें हॉब्स क्या परिभाषा देते हैं। स्वतंत्रता का अर्थ बंधनों का अभाव है। ऐसे थॉमस जो हॉब्स है, जो बहुत बड़े विद्वान हैं इंग्लैंड के, वो कहते हैं, वो स्वतंत्रता पर जोर देते हैं, व्यक्ति की स्वतंत्रता पर। कैसे? उन्होंने एक विचार रखा कि व्यक्ति को जीवन का अधिकार है, आत्मरक्षा का अधिकार है। अगर व्यक्ति के जीवन पर यदि कोई खतरा आता है तो वो व्यक्ति उसे बचाने के लिए हर एक प्रतिबंधों को तोड़ सकता है, वो उससे आज़ाद हो सकता है। जैसे हॉब्स ने कहा था, ये अगर राज्य व्यक्ति को अगर कोई दवाई लेने से मना करता है, कोई मेडिसिन लेने से मना करता है, हम दवाई क्यों खाते हैं? ताकि जब हम बीमार होते हैं, हम स्वस्थ होने के लिए, अपने जीवन को बचाने के लिए मेडिसिन खाते हैं। तो अगर राज्य आपको बोले कि आप मेडिसिन नहीं खा सकते हो तो आप राज्य का विरोध कर सकते हो।
हॉब्स ने तो ये भी कहा है व्यक्ति के जीवन के लिए अगर अगर किसी व्यक्ति को कैद किया जाता है, जेल में डाल दिया जाता है और उस व्यक्ति को लगता है कि मुझे मृत्युदंड दी जाएगी, तो वो व्यक्ति उस जेल से भाग सकता है। क्यों भाग सकता है? क्योंकि यहाँ पर उसके जीवन का सवाल है। तो हॉब्स के विचारों से हमें ये समझ में आ रहा है कि हॉब्स ये कहते हैं कि व्यक्ति के लिए उसकी स्वतंत्रता, खास तौर पे उसके जीवन की स्वतंत्रता तो उसके होनी ही चाहिए। हॉब्स की परिभाषा देखते हैं हम। हॉब्स क्या कहते हैं? स्वतंत्रता का अर्थ बंधनों के अभाव से है। हॉब्स कह रहे हैं कि व्यक्ति के ऊपर कोई प्रतिबंध नहीं लगने चाहिए। हॉब्स के विचारों को अगर हम देखें तो हॉब्स ने ये कहा कि व्यक्ति को जीवन का अधिकार होना चाहिए। उन्होंने कहा कि व्यक्ति को आत्मरक्षा का अधिकार होना चाहिए। अपने विचारों में उन्होंने कहा कि अगर राज्य व्यक्ति को अगर दवाई लेने से मना करता है, हम दवाई क्यों खाते हैं, क्यों लेते हैं हम दवाई, क्यों? क्योंकि हम जब हम बीमार होते हैं, हमें स्वस्थ होना होता है, हमें अपनी ज़िंदगी को जीना होता है, इसलिए हम जो दवाई है उसका हम सेवन करते हैं। तो हॉब्स क्या बोलते हैं कि अगर राज्य आपको ये दवाई का सेवन करने से अगर मना करता है तो आप राज्य का विरोध कर सकते हैं। यहाँ पर हॉब्स ये भी कहते हैं कि अगर किसी व्यक्ति को जेल में डाल दिया गया है और उसके ऊपर मृत्यु दंड की सजा होने वाली है और उस व्यक्ति को अगर पता चल जाए कि उसको मृत्यु दंड होने वाली है तो वो जेल से भी भाग सकता है। तो यहाँ पर हॉब्स किसकी बात कर रहे हैं? व्यक्ति की स्वतंत्रता की बात कर रहे हैं, उसके जीवन की वो बात कर रहे हैं कि व्यक्ति को जीने का, स्वतंत्र होने का ये अधिकार है। दूसरी परिभाषा, फिर अगर हम इसमें हम दूसरी परिभाषा अगर हम देखें तो वह रूसो की परिभाषा है। रूसो ने कहा कि व्यक्ति जन्म से स्वतंत्र पैदा हुआ है, लेकिन वो हमेशा जंजीरों से जकड़ा हुआ होता है। ये जंजीरें हमें क्या बताती हैं? व्यक्ति पर शोषण को बताता है, व्यक्ति पर अत्याचार को बताता है। ये जंजीर हमें क्या बताती है? ये जो जंजीर है ये हमें शोषण को बताती है, हमें अत्याचार को बताती है कि व्यक्ति के ऊपर कई सारे प्रतिबंध है, कई सारे शोषण और कई सारे अत्याचार होते हैं। अगर आप रूसो के जीवन को देखें तो रूसो का जो जन्म है वो 1712 में हुआ था। वो स्विट्जरलैंड का निवासी था, पर पहले स्विट्जरलैंड कोई देश नहीं हुआ करता था, वो फ्रांस का एक हिस्सा था।
और फ्रांस में क्या था? गणतंत्र था। तो गणतंत्र था तो ज़ाहिर सी बात है कि रूसो जो है स्वतंत्र जीवन वो जीता था, इसलिए वो स्वतंत्रता को व्यक्ति के लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण वो मानता था। इसलिए रूसो के विचारों में आपको देखने को मिलेगा कि उसके हर एक विचार में व्यक्ति की स्वतंत्रता को उन्होंने बहुत महत्वपूर्ण दिया। रूसो के विचारों में आपको व्यक्तिवाद मिलेगा, रूसो के विचारों में आपको लोकतंत्र भी मिलेगा। तो क्यों रूसो स्वतंत्रता के लिए बोल रहे हैं? क्योंकि वो उस जीवन को देखें, उस परिस्थिति को देखे हैं जहाँ वो स्वतंत्र जीवन जी रहे थे, इसलिए वो स्वतंत्रता की पैरवी करते हैं। यहाँ पर हम परिभाषा देखेंगे, कुछ विद्वानों की परिभाषा हम देखते हैं। तो यहाँ पर परिभाषा है प्रोफेसर लास्की की। तो प्रोफेसर लास्की कौन थे? ये लेबर पार्टी के, इंग्लैंड में जो लेबर पार्टी है तो उस लेबर पार्टी के अध्यक्ष थे। वो एक अर्थशास्त्री भी थे और वो लंदन स्कूल ऑफ इकोनॉमिक्स के वो कौन थे? प्रोफेसर भी थे। तो यहाँ पर उन्होंने परिभाषा दी है कि स्वतंत्रता का अर्थ उस वातावरण की स्थापना है जिसमें मनुष्य को अपने पूर्ण विकास के लिए अवसर प्राप्त होती है। पूर्ण विकास के लिए अवसर प्राप्त करने की बात कही है प्रोफेसर लास्की ने। तो वो ऐसी बातें क्यों कर रहे हैं? पहले तो ये कि वो लेबर पार्टी के कौन है, वो अध्यक्ष हैं, तो ज़ाहिर सी बात है कि वो मजदूरों के विषय में, उनके शोषण के विषय में वो बात जरूर करेंगे। तो इंग्लैंड में क्या हो रहा था कि जो मजदूर हुआ करते थे उन्हें 16-16 घंटे काम कराया जाता था। 16 घंटे वो काम करते थे। व्यक्ति की इच्छा कि वो 9 घंटे भी काम कर सकता है, 16 घंटे काम कर रहा है और कोई सुविधाएँ नहीं होती थी। तो वो ये देखते हैं कि शोषण बहुत ज़्यादा बढ़ गया है। यहाँ पर वो फ्रीडम की बात करते हैं कि व्यक्ति को डिसाइड करने दो। यहाँ पर देखना कि ये फ्रीडम जो है एक नया शब्द है, इसके लिए भी हम स्वतंत्रता ही इस्तेमाल कर सकते हैं। पर फ्रीडम में क्या होता है कि व्यक्ति डिसाइड करता है कि उसे क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए। तो इंग्लैंड में क्या हो रहा था कि जो श्रमिक थे उनको 16-16 घंटे काम कराना, उनका शोषण करना, उन्हें कोई सुविधाएँ नहीं देना। इसीलिए लास्की कहते हैं कि व्यक्ति को विकास के लिए अवसर प्राप्त होने चाहिए, उसे खुद डिसाइड करना पड़ेगा, तो उसके लिए उसे स्वतंत्रता मिलनी चाहिए। स्वतंत्रता की परिभाषा है, अलग-अलग विद्वानों ने अलग-अलग परिभाषाएँ दी हैं। कुछ प्रमुख परिभाषाएँ हैं जिसकी चर्चा हम अभी करेंगे। प्रोफेसर सीले के अनुसार स्वतंत्रता अति शासन का विलोम है। अति शासन, जैसे जब ब्रिटिश हमारे देश पर शासन करते थे तो वह एक अति शासन का उदाहरण है। भारत के लोग ना अपने लिए कोई कानून बना सकते थे, ना कुछ भी नहीं कर सकते थे। हमारे नियम कानून सारी चीजें दूसरे देश के लोग हमारे लिए बनाते थे और भारतीयों को कुछ भी नहीं मिलता था। तो ये अति शासन है। दूसरा है इसमें जी डी एच कोल, ये इनके अनुसार बिना किसी बाधा के अपने व्यक्तित्व को प्रकट करने के अधिकार का नाम स्वतंत्रता है। व्यक्तित्व, व्यक्तित्व का विकास, जैसे इसमें हम उदाहरण दे सकते हैं, जैसे कोई व्यक्ति गीता पढ़ना चाहता है या कुरान पढ़ना चाहता है तो वो उसके व्यक्तित्व के विकास के लिए है। वो अगर कोई उसको गीता पढ़ने से या कुरान पढ़ने से अगर रोकता है तो उसके व्यक्तित्व के विकास में वो बाधा डालता है। तो यहाँ पर कोल जो है यही कह रहे हैं कि व्यक्ति को उसके व्यक्तित्व के विकास के लिए जो भी चाहिए, जो भी कार्य वो करना चाहता है उसे करने दिया जाए। वाइट के अनुसार स्वतंत्रता केवल वह वस्तु है जिसे तुम तब तक प्राप्त नहीं कर सकते जब तक तुम उसे दूसरों को देने के इच्छुक ना हो। यहाँ पर स्वतंत्रता का उपयोग आप करेंगे तो दूसरों को भी आप उपयोग करने दीजिए। जैसे कि संपत्ति, आपको अधिकार है संपत्ति की, तो आप अपनी संपत्ति की रक्षा कीजिए, लेकिन दूसरे की संपत्ति को आप मत छीनिए, क्योंकि उसे भी संपत्ति का अधिकार है। अगला इसमें परिभाषा है मैकेंजी के अनुसार स्वतंत्रता सब प्रकार के बंधनों की अनुपस्थिति नहीं है, अपितु अनुचित के स्थान पर उचित प्रतिबंधों की व्यवस्था है कि अनुचित जो प्रतिबंध होते हैं वो हटा दिए। जैसे कि इंग्लैंड में आप क्या खाना खाएँगे ये भी राज्य डिसाइड करता था, और अगर कोई व्यक्ति मर गया है तो उसे कौन से कपड़े, कौन से वस्त्र उन्हें, अ, पहनाया जाएगा वो भी राज्य डिसाइड करता था। तो यहाँ पर हम देख सकते हैं कि अनुचित जो प्रतिबंध है वो यहाँ पर नहीं होना चाहिए। बोसांके के अनुसार स्वतंत्रता अन्य व्यक्ति द्वारा दमन शक्ति का अभाव है। जैसे कि राजा महाराजा हैं, अपने साम्राज्य विस्तार के लिए, अपने वर्चस्व के लिए लोगों का दमन करते थे। तो अंग्रेजों ने भी दमनकारी नीतियाँ की थी हमारे भारत देश में, तो दमन का अभाव है। ये इसका एक उदाहरण देख सकते हैं आप। और है प्रोफेसर लास्की, स्वतंत्रता का अर्थ उस वातावरण की उत्साहपूर्ण रक्षा है जिसमें मनुष्य को अपने पूर्ण विकास के लिए अवसर मिले। वही है, व्यक्तित्व के विकास के लिए पूरा अवसर मिलना चाहिए, आपको फ्रीडम मिलनी चाहिए कि आप डिसाइड कर सके आप अपने जीवन में क्या करना चाहते हैं।
अगला जो परिभाषा है वो हर्बर्ट स्पेंसर की है। हर्बर्ट स्पेंसर है, वो कौन है? वो एक बायोलॉजिस्ट भी थे, वो एक विद्वान भी थे, वो दार्शनिक भी थे राजनीति शास्त्र के। उन्होंने उत्कृष्टता का सिद्धांत दिया। वो सिद्धांत क्या था कि जो व्यक्ति उत्कृष्ट है उसे जीने दो। हर्बर्ट स्पेंसर हर्बर्ट स्पेंसर के अनुसार स्वतंत्रता प्रत्येक मनुष्य को अपनी इच्छानुसार कार्य करने की आज़ादी है। शर्त यह है कि वह अन्य मनुष्य के समान आज़ादी का अतिक्रमण ना करे। मतलब आप अपनी स्वतंत्रता का इस्तेमाल करें, पर दूसरों की स्वतंत्रता का हनन आप नहीं कर सकते। अब ये हर्बर्ट स्पेंसर है कौन? हर्बर्ट स्पेंसर जो है राजनीति शास्त्र के विद्वान हैं, दार्शनिक हैं और एक बायोलॉजिस्ट भी हैं। इन्होंने उत्कृष्टता का सिद्धांत भी दिया, जिसमें समाज में जो उत्कृष्ट लोग हैं उनको जीने दो, कमजोर की ओर आप ध्यान मत दो, जो उत्कृष्ट होगा वो आगे बढ़ेगा और अपना विकास करेगा। तो ये सिद्धांत उन्होंने दिया था। अब यहाँ पर देखेंगे अगली परिभाषा में अमेरिकी मानव अधिकार के घोषणा पत्र के अनुसार उस प्रत्येक कार्य को करने की शक्ति का नाम स्वतंत्रता है, जिसमें दूसरों को कोई क्षति ना पहुंचे। यहाँ पर फिर वही बात है कि स्वतंत्रता का इस्तेमाल आप करेंगे पर दूसरों को आप नुकसान नहीं पहुंचाएंगे। तो हम यहाँ पर देखेंगे अमेरिका पहला ऐसा देश, लिखित संविधान वाला देश, जिसने अपने नागरिकों को जो अधिकार दिए हैं, मौलिक अधिकार, उसका उल्लेख अपने संविधान में किया है। पर अमेरिका पहला ऐसा देश नहीं है जिसने अधिकार दिए हैं। हाँ, संविधान में ज़रूर उन्होंने लिखा है और दिया है, वो पहला है, बट ये अधिकार जो है वो ब्रिटेन से आता है। ब्रिटेन में जो मैग्ना कार्टा जो था, नागरिकों को उसमें अधिकार मिले थे, उसी से ही अगर हम देखें तो अमेरिका ने उससे ही एक प्रकार से प्रेरणा ली। एक तो शोषण बहुत हुआ था वो, और दूसरा ये कि मैग्ना कार्टा एक लिखित रूप से भी आप अधिकार दे सकते हैं, इसलिए उन्होंने अपने संविधान में नागरिकों को अधिकार दिया। तो यहाँ पर भी नागरिकों को अधिकार मिल रहा है, स्वतंत्रता मिल रही है। अब महात्मा गांधी जी के अनुसार स्वतंत्रता का अर्थ नियंत्रण का अभाव नहीं है, वरन व्यक्ति के विकास की अवस्था की प्राप्ति है। तो महात्मा गांधी जी को आप सभी जानते हैं, हमारे देश के राष्ट्रपिता हैं। तो महात्मा गांधी जी ने अपने देश में भी शोषण देखा है और अफ्रीका जब वो गए थे वहाँ भी उन्होंने शोषण को देखा। तो महात्मा गांधी जी का कहना ये था कि जो दूसरे देश वाले हम पर जो शासन कर रहे हैं, हमें गुलाम बना रहे हैं, हमारे देश का पैसा ले जा रहे हैं, शोषण वहाँ कर रहे हैं, तो सिर्फ कोई एक व्यक्ति शासन कर रहा है या दूसरे देश वाले शासन कर रहे हैं उससे आज़ाद हो गए हैं तो वो स्वतंत्रता नहीं है। उसकी जगह कोई दूसरा आएगा, वो भी अत्याचार कर सकता है, वो भी शोषण कर सकता है। तो महात्मा गांधी जी कह रहे हैं कि एक ऐसा व्यवस्था हो जिसमें कोई भी व्यक्ति या किसी भी प्रकार की सरकार हो, व्यक्ति को स्वतंत्रता मिलनी चाहिए, उसका किसी भी प्रकार से शोषण नहीं होना चाहिए। तो इतनी सारी परिभाषाएं हमने <clears throat> विद्वानों की देखी, इतने सारे विद्वानों की परिभाषा हमने पढ़ी। तो इन विद्वानों ने जो परिभाषाएं दी हैं वो अपने अपने देश, काल, समय, परिस्थितियों के अनुसार उन्होंने उसे स्वतंत्रता को परिभाषित किया है। आइए हम इस परिभाषाओं का कुछ निष्कर्ष देखते हैं। निष्कर्ष ये है कि जो स्वतंत्रता है वो सीमित है, असीमित नहीं है, क्योंकि स्वतंत्रता पर प्रतिबंध होते हैं। स्वतंत्रता जो है व्यक्ति के व्यक्तित्व के विकास के लिए एक अच्छा जो वातावरण है वो प्रदान करता है। स्वतंत्रता जो है राज्य या समाज में ही प्राप्त हो सकता है, समाज के बाहर या राज्य के बाहर कोई स्वतंत्रता आपको दे ही नहीं सकता है। स्वतंत्रता जो है सभी एक देश में रहने वाले जो नागरिक हैं सभी को समान रूप से प्राप्त होती है। जैसे आप अपने देश में घूम सकते हैं, भारत में किसी भी क्षेत्र में आप घूम सकते हैं, तो घूमने की स्वतंत्रता देश के नागरिकों में आधे लोगों को मिल रही, आधे लोगों को नहीं मिल रही, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। ये जो अधिकार है अगर मिला है तो सारे नागरिकों को मिला है या मिलना चाहिए। और ये है कि स्वतंत्रता जो है वो स्वच्छंदता नहीं है। स्वच्छंदता मतलब मनमानी करना, कुछ भी करना, ऐसा नहीं। आप जो कुछ भी कर रहे हो एक लिमिटेशन में रहकर ही आपको करना है। व्यक्ति को वे सारे कार्य करने की स्वतंत्रता है जिससे उसका विकास हो सके और जो करने के योग्य हो। जैसे कि व्यक्ति जो है अपना विकास कर सकता है, कैसे, और जो करने के योग्य है। व्यक्ति को जीवित रहने का अधिकार है, स्वतंत्रता है, लेकिन वो सुसाइड नहीं कर सकता। क्यों? क्योंकि ये कार्य करने के योग्य नहीं है। क्योंकि एक व्यक्ति जो है अपने साथ साथ वो समाज का भी हिस्सा है और समाज की उन्नति भी उस व्यक्ति पर निर्भर करती है।
इसलिए जो करने योग्य कार्य है वही करेंगे आप। स्वतंत्रता का प्रयोग समाज के विरुद्ध आप नहीं कर सकते। आपको स्वतंत्रता का अधिकार है तो आप समाज विरुद्ध ऐसा कोई भी कार्य आप नहीं करेंगे। तो इन निष्कर्षों से हमें पता चलता है कि स्वतंत्रता में नियंत्रण भी है और मर्यादित वातावरण में आप अपनी स्वतंत्रता का प्रयोग करेंगे। आइए हम देखते हैं इन परिभाषाओं के आधार पर हमें स्वतंत्रता के दो पक्ष देखने को मिलते हैं। पहला है नकारात्मक स्वतंत्रता। यह है कि व्यक्ति के कार्यों पर किसी भी प्रकार का कोई प्रतिबंध ना हो, प्रतिबंधों का जो अभाव है उसको स्वतंत्रता कहते हैं, नकारात्मक स्वतंत्रता। यहाँ पर सीले ये कहते हैं कि प्रतिबंधों की अनुपस्थिति ही स्वतंत्रता है। यहाँ पर ये कहते हैं कि व्यक्ति जो चाहे वो करे, अपनी इच्छा अनुसार जो भी कार्य करना चाहता है वो करे, वो नकारात्मक स्वतंत्रता है। इसमें जे एस मिल क्या कहते हैं, यदि कोई कार्य किसी व्यक्ति से ही संबंधित हो तो वो उस कार्य को करने के लिए स्वतंत्र है। तो मिल ने कहा था कि व्यक्ति को अभिव्यक्ति की आज़ादी होनी चाहिए, ठीक है। अगर वो सच भी बोल रहा है तो उसे बोलने दो, अगर वो झूठ भी बोल रहा है तो उसे बोलने दो, उसको मना मत करो। और ये जो सच होता है तर्क के द्वारा सामने आ जाता है। उन्होंने ये उदाहरण देते हुए कहा कि एक समय पर जो सुकरात है उन्हें बोलने नहीं दिया जाता था, विचार व्यक्त करने नहीं दिया जाता था, और बाद में उसी सुकरात को दुनिया मानती है। और ईसा मसीह उस समय जो राज व्यवस्था थी, समाज की जो व्यवस्था थी, अनुचित व्यवस्था थी, तो ईसा मसीह जो थे उस राज व्यवस्था का, उस सामाजिक व्यवस्था का वो विरोध करते थे, उस पर कटाक्ष करते थे। ईसा मसीह को भी बोलने नहीं दिया जाता था, उस पर भी प्रतिबंध लगाए जाते थे। पर आज देखिएगा कि इस, उसी ईसा मसीह को दुनिया उसको मानती है। तो मिल ये कहते हैं कि लोगों को बोलने दो, उसे रोको मत, तो उसकी आज़ादी है। मिल ये भी कहते थे कि व्यक्ति से संबंधित हो तो उसे करने दो। जैसे अगर कोई व्यक्ति जुआ खेल रहा है तो वो अपने घर में खेल रहा है, उसे दूसरे को नुकसान नहीं पहुंच रहा है। यदि व्यक्ति अपने घर में बैठकर शराब पी रहा है तो उसे शराब पीने दो, उसे रोको मत, क्योंकि उससे दूसरों को नुकसान नहीं हो रहा है। तो ये जो नकारात्मक स्वतंत्रता में सीले है, मिल है, और भी जो व्यक्तिवादी है, जो विचारक हैं, वो कहते हैं कि जो सरकार सबसे अच्छी सरकार वही है जो कम शासन करती है। सरकार का बस इतना काम है कि वो संपत्ति की, जीवन की और स्वतंत्रता की वो रक्षा करे, इससे ज़्यादा कोई कार्य ना करे। पर इसमें अगर हम देखें तो कोई भी विद्वान ने पूर्ण रूप से नकारात्मक स्वतंत्रता का समर्थन नहीं किया है। इन विचारों में हम आ, समावेश हम देखते हैं कि स्वतंत्रता का अर्थ प्रतिबंधों का अभाव है। तो दूसरे शब्दों में कह सकते हैं व्यक्ति के ऊपर राज्य के द्वारा कानून या समाज के द्वारा नैतिक रूप से कोई जबरदस्ती लादे ना, कोई कानून ना लादे। दूसरा है इसमें व्यक्ति पर राज्य द्वारा कोई नियंत्रण नहीं होना चाहिए। वहीं जो सरकार सर्वोत्तम है, जो कम शासन करे, संपत्ति और जीवन की असीमित है और आर्थिक क्षेत्र में राज्य का हस्तक्षेप की जो नीति है अपनानी चाहिए ताकि व्यक्ति अपनी स्वतंत्र इच्छा के अनुसार अपना आर्थिक विकास कर सके और नागरिक राजनीतिक स्वतंत्रता, आर्थिक स्वतंत्रता से अधिक महत्वपूर्ण है। व्यक्ति के विकास के लिए खुली प्रतियोगिता का सिद्धांत है कि आप प्रतियोगिता करें और आगे बढ़ें। तो ये नकारात्मक स्वतंत्रता का जो पहलू है वो अव्यवहारिक हमें प्रतीत होता है। अव्यवहारिक क्यों प्रतीत होता है? अगर हम आर्थिक स्वतंत्रता पर कोई प्रतिबंध ना लगाएं तो देश के अंदर अमीर और गरीब की खाई बन जाएगी। अगर हम राजनीतिक स्वतंत्रता पर कोई प्रतिबंध ना लगाएं तो वहाँ पर भी एक ही वर्ग के लोग या कुछ ही लोग शासन करने लग जाएंगे अपनी शक्ति के दम पर। और हम किसी भी प्रकार का कोई प्रतिबंध ना लगाएं तो स्वच्छंद जीवन वो जीने लगेंगे, अराजकता की स्थिति आ सकती है। तो हम देखते हैं इसका दूसरा पहलू भी देखते हैं जो है सकारात्मक स्वतंत्रता। तो इस विचार, इस विचारकों में ग्रीन है, महात्मा गांधी जी है, मैकेंजी है और लास्की है। इनका कहना यह है कि अनुचित जो बंधन जो होती है, जो सरकार या राज्य व्यक्तियों पर बंधन लगाती है, ऐसे अनुचित बंधनों का जो अभाव है वही स्वतंत्रता है। अगर जो प्रतिबंध व्यक्ति के ऊपर लगाए जा रहे हैं उसके व्यक्तित्व के विकास के लिए है, उसके जीवन की उन्नति के लिए है, तो ऐसे प्रतिबंध लगने चाहिए। सिर्फ वही प्रतिबंध ना लगे जो व्यक्ति के व्यक्तित्व के विकास को रोकती है, उसकी उन्नति को रोकती है, ऐसे प्रतिबंध नहीं होने चाहिए। तो यही है सकारात्मक स्वतंत्रता कि व्यक्ति के उन्नति और विकास के लिए जो प्रतिबंध लगते हैं, प्रतिबंधों के साथ जो स्वतंत्रता मिलती है वो सकारात्मक स्वतंत्रता है। सकारात्मक स्वतंत्रता के विश्लेषण में हम देखेंगे कि स्वतंत्रता जो है वो उचित बंधनों की उपस्थिति है। आप पर बंधन है पर वो उचित बंधन है। कैसे? जैसे आप दूसरों को मारपीट नहीं कर सकते, दूसरों की हत्या नहीं कर सकते। आप स्वतंत्र तो हैं पर आप किसी की हत्या नहीं कर सकते, किसी को मारपीट नहीं कर सकते। आप पर क्या है? उचित बंधन है। दूसरा इसमें क्या बोल रहे हैं कि आप वही कार्य करने की स्वतंत्रता है जिससे जो उसके विकास में सहायक हो।
व्यक्ति वही कार्य कर सकता है जिसमें व्यक्ति विकास कर सकता है। जैसे आप अगर जीवित रहेंगे तो आप अपनी उन्नति कर पाएँगे, लेकिन व्यक्ति वो कार्य नहीं कर सकता। जैसे व्यक्ति सुसाइड नहीं कर सकता क्योंकि उससे उन्ने, उसकी उन्नति हो रही है क्या? उसकी उन्नति नहीं हो रही है, तो इसलिए वो ऐसे कार्य वो नहीं करेगा, वही कार्य करेगा जो व्यक्ति को विकास कर सके। वास्तविक स्वतंत्रता का संबंध व्यक्ति केवल बाह्य आचरण से नहीं बल्कि उसके आंतरिक और आध्यात्मिक विकास से भी आ, होता है। जैसे आध्यात्मिक विकास के लिए हम क्या करते हैं, हम कोई धर्म ग्रंथों को पढ़ते हैं, कोई चिंतन मनन करते हैं, उसकी भी आपको क्या है, स्वतंत्रता है कि जैसे कोई व्यक्ति गीता पढ़ना चाहता है, कुरान पढ़ना चाहता है या किसी भी धर्म का है, वो अपने धर्म ग्रंथों को पढ़ना चाहता है, उससे उसकी आध्यात्मिक उन्नति होती है तो वो कर सकता है क्योंकि वो उससे संबंधित है। राज्य के द्वारा बनाए गए जो कानूनों का पालन करने से स्वतंत्रता कम नहीं होती बल्कि सुरक्षित होती है। जैसे राज्य आप पर प्रतिबंध लगाता है, आपको स्वतंत्रता देता है, जैसे कि भारत में, भारत में व्यक्ति को घूमने की आज़ादी है, पर भारत हर, भारत का व्यक्ति हर क्षेत्र में नहीं घूम सकता। कई ऐसे जनजातीय क्षेत्र हैं जिस पर प्रतिबंध लगाए गए हैं कि वहाँ पर बिना परमिशन लिए आप नहीं जा सकते हो। तो ये एक उचित कानून है और हमें स्वतंत्रता है, पर यहाँ पर एक बंधन भी है और वो बंधन इसलिए लगाया गया है कि उससे हमारी ही भलाई हो सके। तो राज्य के द्वारा बनाए गए कानूनों का पालन करने से स्वतंत्रता कम नहीं होती बल्कि सुरक्षित होती है। कैसे, इसका एक उदाहरण देखते हैं। जैसे भारत में हमें स्वतंत्रता मिली है कि हम भारत के क्षेत्र में हम घूम फिर सकते हैं स्वतंत्र, ठीक है, पर हम ऐसे कई क्षेत्र हैं जहाँ पर हम नहीं जा सकते हैं। वहाँ जाने के लिए हमें सरकार से परमिशन लेने की आवश्यकता होती है। जैसे कि भारत में अंडमान निकोबार है, वहाँ पर जो जनजातीय क्षेत्र है वहाँ आप नहीं जा सकते, वहाँ पर प्रतिबंध है, लेकिन आप तभी जा सकते हो जब आपको सरकार परमिशन दे। तो वहाँ आबाद रूप से आप वहाँ पर उस जनजाति एरिया में आप नहीं जा सकते। क्यों? अगर आप वहाँ गए आप तो वहाँ आपकी सुरक्षा को खतरा हो सकता है, इसलिए आपकी सुरक्षा को ध्यान में रखते हुए ऐसे कानून राज्य बनाती है। अगला है, राज्य की सत्ता और व्यक्ति की स्वतंत्रता में कोई विरोध नहीं है, क्योंकि राज्य बना ही क्यों है? पहले समय, पहले तो नकारात्मक स्वतंत्रता होती थी, नकारात्मक स्वतंत्रता को हटाने के लिए तो सकारात्मक स्वतंत्रता आई है। अराजकता की स्थिति है उसको खत्म करने के लिए राज्य आया है, तो राज्य हमें सकारात्मक स्वतंत्रता देने के लिए अस्तित्व में आया है। इसलिए व्यक्ति और जो राज्य है इसमें विरोध नहीं है।
अगला, सभी व्यक्तियों के लिए नैतिक, मानसिक, शारीरिक उन्नति के लिए अवसर और सुविधाएँ प्राप्त होती हैं। जैसे हमें व्यापार करने की स्वतंत्रता, हमें समानता की स्वतंत्रता, हमें अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता, हमें अपने धर्म को पालन करने की स्वतंत्रता, जो हमें मानसिक, शारीरिक और नैतिक रूप से हमें कई सारे अवसर और सुविधाएँ प्रदान करती है, जिससे हम उन्नति कर सकें और आगे बढ़ सकें। आइए हम देखते हैं कि सकारात्मक और नकारात्मक स्वतंत्रता में क्या अंतर है। जो नकारात्मक स्वतंत्रता होती है उसमें राज्य के द्वारा कोई नियंत्रण नहीं लगाया जाता, जबकि सकारात्मक स्वतंत्रता में राज्य के द्वारा व्यक्ति के सर्वांगीण विकास के लिए उचित प्रतिबंध लगाया जाता है। नकारात्मक स्वतंत्रता का अर्थ ये है कि प्रतिबंधों का अभाव है, जबकि सकारात्मक जो स्वतंत्रता है उसमें प्रतिबंध होते हैं। नकारात्मक स्वतंत्रता में व्यक्ति की स्वतंत्रता कम होती है कानून के द्वारा, जबकि सकारात्मक स्वतंत्रता में व्यक्ति की स्वतंत्रता कानून के द्वारा कम नहीं होती बल्कि सुरक्षित होती है। यहाँ पर नकारात्मक स्वतंत्रता में वही सरकार सर्वोत्तम है जो कम शासन करती है, पर सकारात्मक स्वतंत्रता में वही सरकार उत्तम है जो नागरिकों के कल्याण के लिए कानून बनाकर उनके जीवन में, उनकी स्वतंत्रता में हस्तक्षेप करती है। तो ये रहा सकारात्मक और नकारात्मक स्वतंत्रता में अंतर।